तो वेल्कम फ्रेंड्स आप लोग देख रहा है वो अल इन वान पॉसिटिव तो आज फ्रेंड्स आपको बताऊंगा गूगुल वेरिफाइड कॉल्स एप के बारे में तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं उसके पहले चैनल को अच्छा लगते हैं तो लाइक करो शेयर करो चैनल के सब्सक्राइब करना मत भूलिये तो चलिए गूगुल वेरिफाइड एप को हम लोग देख लेते हैं तो कहां से आप लोग डाउनलोड करोगे सब कुछ में पर आपको बताऊंगा तो देखिए पहले आपको Google Chrome को पिंग करना पड़ेगा इधर आपको सिर्फ और सिर्फ सर्च करना पड़ेगा फोन लिखकर फोन लिखकर जब आप लोग सर्च करोगे तो नीचे आओगे तो देखो के यह वाला अप्लिकेशन देख सकतो यह वाला अप्लिकेशन आपके मोबाइल पर डाउनलोड नहीं होगा क्योंकि यह अप्लिकेशन पहले से Google Pixel पर डाउनलोड होता है यह क्योंकि Google का खुद का ही फोन है पिक्सल ठीक है तो क्या करना पड़ेगा थोरा सा नीचे जाओ नीचे जाने के बाद देखो लिखा है कि जॉइन दा बेटा भर्षिन तो आप लोग जॉइन पर क्लिक करो और इसको जॉइन पर क्लिक कर दो तो अभी यह ज़्टिंग बेटा हो रहा है तो जॉइनिग बेटा कॉंप्लिट होने के बाद तो देखो बेटा साइन आप इन प्रोग्रेस एड टेख से फ्यू मिनिटी तो थोर से इसको मैं रख देता हूँ और इसको मैं फीर से open कर लेता हूँ Chrome को और इसके बाद फीर से मैं phone को click करके phone को open किया तो देखो कि अभी introduction show हो रहा है तो इसको मैंने install करूंगा install होने के time कितना लेता है देखते हैं तो अभी देखो इसका जो rating है देख सकते हो यह है 3.9th trading and 100 million plus इसका download है और इसके अंदर आपको क्या का मिलेगा देख सकते हो इसके अंदर powerful spam protection जो business में बहुत सारे business जैसे bank सोचो कि जैसे insurance सोचो कि बहुत जगा से आपको spam call आता है उससे आप लोग को protect करेगा आप लोग बहुत लोग को नहीं जानते हो इससे भी आप लोग को protection देगा as like a true color भी बोल सकते हो true color आप जिसके काम करते इस तरह ही होगा तो इस पर आपको visual voice mail भी मिल जाएगा और screen unknown colors का नाम भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा emergency support भी आपको मिल जाएगा emergency call भी आपको मिल जाएगा इस application के अंदर और यह जो application है इसको हम लोग open कर लेते हैं open करने के बाद आप लोग ध्यान से देखो set लिखा है कि phone can only start and receive call if it is your default phone app तो set as default and contact भी इधर है इधर आपको set as default मिलेगा तो इधर आपको click करने के बाद आप लोग सिर्फर से phone को select कर लोगे phone को select करके set as default कर लोगे तो open हो जाएगा और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ कि अभी तक यह service अच्छे तरह से available नहीं हुआ है बहुत जल्दी से जल्दी यह service available हो जाएगा और कुछ security के बज़ा से मैं इसको set as default आपको नहीं दिखाया था कि इसके बाद बहुत सारे phone number आपको शो करेगा जैसे contact आपका जो contact है वो शो करेगा इसलिए वो security के बज़ा से मैं इसको नहीं शो कर रहा हूँ तो वीडियो का पसंद आए तो लाइक करो शेयर करो चैनल को subscribe करना मद भूलिए और आचे लिए जाता हो तो next वीडियो पर ज़रू मुलाकातों कर आड़ावावासी वर next वीडियो